मनुष्य के पुत्र के अलावा और कोई स्वर्ग नहीं गया, क्योंकि वही पहले स्वर्ग से उत्रा है. जिस प्रकार मोशे ने जंगल में साप को उँचा उठाया, उसी प्रकार जरूरी है कि मनुष्य का पुत्र भी उँचा उठाया जाए, कि हर एक मनुष्य उसमें विश्वास करें और अनंत जीवन प्राप करें. परमेश्वर ने संसार से अपने आपार प्रेम के कारण अपना एक लौता पुत्र बलिदान कर दिया, कि हर एक ऐसे व्यक्ती का, जो पुत्र में विश्वास करता है, उसका विनाश न हो, परन्तु वो अनंत जीवन प्राप करें. क्योंकि परमेश्वर ने अपने पुत्र को संसार पर दोश लगाने के लिए नहीं, परन्तु संसार के वो धार के लिए भेजा.